Elite Study प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे allied services प्री एग्जामिनेशन 2020 का क्वेश्चन पेपर, जो कि अभी तक का सबसे लेटेस्ट पेपर है। पहला प्रश्न है, राष्ट्रीय रेल एवं यातायात संस्थान जो कि रेलवे का अध्ययन करने के लिए अपनी तरह का पहला संस्थान है, कहां पर स्थित है? तो इसका सही उत्तर होगा बड़ोदरा। बड़ोदरा गुज, गुजरात में पड़ता है, ये आपने याद रखना है। और राष्ट्रीय रेलवे एवं परिवहन संस्थान भारत का पहला विश्वविद्यालय है जो कि बड़ोदरा में इसे स्थापित किया गया है। सितंबर 2018 में आयोजित हुए बहुचर्चित चौथे अंतर्राष्ट्रीय आयुर्वेद कांग्रेस का आयोजन किस देश में हुआ? इसका सही उत्तर है नीदरलैंड। निम्नलिखित में से किन्हें भारत के राष्ट्रीय कौशल विकास निगम का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है? इनका नाम है अनिक मणिभाई नायक। के परीक्षा के दौरान थे, वर्तमान समय में चेंज हो चुके हैं। हाल ही में प्रयोग में लाए जाने योग्य घोषित हुआ भारत का सबसे बड़ा रणनीतिक पेट्रोलियम भंडार केंद्र कहाँ है? तो इसका सही उत्तर होगा विशाखापट्टनम, आंध्र प्रदेश। शिक्षा को किस संविधान संशोधन के द्वारा राज्य सूची में समवर्ती सूची में डाला गया है? तो ये संशोधन था फोर्टी सेकेंड बताहलमा संशोधन था। इसे आ, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन, भारत का मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है क्योंकि इसमें बहुत सारे परिवर्तन किए गए थे। किस भारतीय अपंग महिला ने अंटार्कटिका की सर्वोच्च चोटी पर चढ़ने में सफलता प्राप्त करके ऐसा करने वाली अपनी अपंग महिला होने का कीर्तिमान बनाया था? साधारण शब्दों में आपको बताना है कि अंटार्कटिका चोटी पर अपंग महिला कौन सी जो सबसे पहले वहां पे चढ़ी थी, तो उनका नाम है अरुणिमा सिंह सिन्हा। आ, अगला प्रश्न है, मिशन ऑल आउट का संबंध किससे है? तो मिशन ऑल आउट जुड़ा हुआ है जम्मू कश्मीर में सभी शरणधारी उग्रवादियों की समाप्ति से। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के अनुसार हाल ही में बजट निर्माण की प्रक्रिया में सबसे अच्छी व्यवस्था वाला प्रदेश किसे बताया गया है? तो इस प्रदेश का नाम है असम। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा उद्घाटित अरुणाचल प्रदेश को समर्पित दूरदर्शन चैनल का नाम क्या रखा गया है? तो इसका रखा गया है अरुण प्रभा। भारतीय संविधान की किस अनुसूची में भारत के राज्यों और उनके राज्य क्षेत्रों का ब्यौरा दिया गया है? तो ये दिया गया है पहली अनुसूची में, जहां पे देखिए भारत को राज्यों का संघ कहा गया है, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। भारत के किस पड़ोसी देश ने अपने 1800 प्रशासनिक अधिकारियों की भारत में ट्रेनिंग के लिए भारत के साथ करार किया है? तो ये करार किया गया है बांग्लादेश के द्वारा।
संयुक्त राष्ट्र का पर्यावरण परिवर्तन को लेकर चौबीसवीं संरचना सम्मेलन किस स्थान स्थान पर संपन्न हुआ? इसका सही उत्तर होगा कार्टोवाइस, ये पड़ता है आपका पोलैंड में। किस भारतीय को हाल ही में विशेष क्षमता वाले बच्चों के हित में काम करने के लिए आ, फ्रांस का सर्वोच्च सम्मान नागरिक लीगिन द ऑनर से सम्मानित किया गया? तो इनका नाम है फ्रांसूसा लाबोर्डे। पूर्वोत्तर में आधारित किस राजनीतिक दल को हाल ही में राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त हुआ है? तो इस पार्टी का नाम है नेशनल पीपल पार्टी। याद रखिएगा, पुस्तक इनका चुनाव चिन्ह है और यहाँ पे आपको याद रखना होगा इस पार्टी के साथ में जो जुड़े हुए नेता थे, नेशनल पीपल पार्टी का जो गठन किया था पूर्व लोकसभा के अध्यक्ष दिवंगत पूर्णो अगितो संगमा थे। हालिया समय में किस दक्षिण भारतीय स्थान को उसके कॉफी उत्पाद के जियोग्राफिकल इंडिकेटर यानी भौगोलिक संकेतक का दर्जा प्राप्त करने के कारण समाचारों में प्रमुखता मिली? तो यह वायनाड केरल। देखिए वायनाड काफी फेमस है क्योंकि राहुल गांधी भी यहीं से चुनाव लड़ते हैं। हाल ही में खबरों में रहे व्हाइट लेबल एटीएम के संबंध में, तो आपको सारे तथ्य पढ़ के बताना है इसका सही उत्तर क्या है। तो यहाँ पे देखिए इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी में, इस प्रकार के एटीएम का स्वामित्व, संचालन और रखरखाव की जिम्मेदारी किसी तीसरे पक्ष की होती है। 27 मार्च 2019 को भारत ने अपने पहले उपग्रह रोधी मिसाइल का सफल परीक्षण किया। इस अभियान को किस मिशन के तहत अंजाम दिया गया था? तो इसका सही उत्तर है मिशन शक्ति। बाह्य अंतरिक्ष समझौता के संदर्भ में कौन से वक्तव्य सही है? तो यहाँ पे आपको सही वक्तव्यों की छांटना होगा। तो इसमें देखिए पहला और दूसरा बिल्कुल सही है, यानी यह संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा उन्नीस सौ सतासठ में स्वीकृत किया गया है। इसका संबंध चंद्रमा, उल्कापिंडों समेत समस्त अंतरिक्ष क्षेत्र को किसी भी प्रकार से सशक्तिकरण से बचाना है। निम्नलिखित में से किस समिति का संबंध रक्षा संबंधी सुधारों से है? तो इस यहाँ पे चार समिति दी गई है जिसका सही उत्तर है डी बी सेकाटकर समिति। तो आप याद रखिएगा जो सेकाटकर समिति बनी थी ये हमारी रक्षा संबंधी सुधारों से संबंधित थी। हाल के समय में भारत के नीति आयोग ने सर्कुलर इकोनॉमी की बात की है। सर्कुलर इकोनॉमी का अर्थ क्या है? तो याद रखिएगा एक बार प्रयोग की जा चुकी वस्तुओं का पुनर्चक्रण करके उन्हें दोबारा प्रयोग में लाकर संसाधनों को बचाना ही आ, जाना जाता है सर्कुलर इकोनॉमी, जिसे आप हिंदी में वृत्ताकार अर्थव्यवस्था भी कह सकते हैं।
चीन अत्याधुनिक नौसैनिक बेड़े का निर्माण किस देश के साथ हुए द्विपक्षीय शस्त्र समझौते के तहत कर रहा है? सही उत्तर है पाकिस्तान। चुनावी बॉन्ड्स यानी इलेक्ट्रॉनिक बॉन्ड से संबंधित निम्न कथनों में से कौन सा सही नहीं है? तो यहाँ पे देखिए जो गलत तथ्य है वो ऑप्शन डी में है, तो आपको पहले सही तथ्य बता देते हैं। चुनावी बॉन्ड्स केवल वही राजनीतिक दल प्राप्त कर सकता है जिसने पिछले लोकसभा चुनावों में कम से कम एक परसेंट वोट प्राप्त किए हो। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया चुनावी फंड जारी करने के लिए एकमात्र अधिकृत बैंक है। चुनावी बॉन्ड्स का प्रावधान होने से राजनीतिक दलों को मिलने वाले नकद चंदे में कमी आएगी। तो देखिए सारी सही है और जो गलत इसमें है वो है वैधता अवधि समाप्त हो जाने के बाद भी चुनावी बॉन्ड्स जमा करके राजनीतिक दल भुगतान प्राप्त कर सकते, जबकि ऐसा नहीं है। एक बात आपने और याद रखनी है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, हो सकता है प्रश्न रिपीट हो जाए। देखिए जो ये हमारे पास जो ये चुनावी बॉन्ड्स आते हैं, इनका जो मूल्य होता है एक हज़ार रुपये का होगा या दस हज़ार का होगा या एक लाख रुपए का होगा या फिर दस लाख का होगा। इसी तरह के देखिए पैरेलल जो यहाँ पे चार आपको अमाउंट्स बताए गए हैं इसी तरह का होगा, बाकी इसके अलावा किसी भी तरह का और कोई भी चुनावी बॉन्ड्स जारी नहीं किया जाता है। हाल ही में चर्चा में रहे बिश्केक उद्घोषणा का संबंध किससे है? तो बिश्केक उद्घोषणा को इंटरलेट किया जाता है शंघाई सहयोग संगठन के शिखर सम्मेलन से। हाल ही में किस भारतीय राजनेता की पुस्तक moving on moving forward one year in office का विमोचन प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा किया गया है? तो इस किताब के लेखन का कार्य किया गया है जो कि हमारे भूतपूर्व उपराष्ट्रपति थे वेंकैया नायडू जी। किस देश ने हाल ही में अपना होप नामक मंगल ग्रह का अभियान 2022 तक शुरू करने की घोषणा की है? तो यहाँ पे आपको इसका सही उत्तर बताना है। तो याद रखिएगा जो होप नामक उपग्रह है संयुक्त राज्य अमीरात से संबंधित है। हाल ही में किस देश ने वर्ष 2019 के लिए जी सेवेंटी सेवन संघ के अंतर्गत एक सौ चौंतीस विकासशील देशों का जो समूह है की अध्यक्षता ग्रहण की है? यानी यहाँ पे कहा जा रहा है कि जी सेवेंटी सेवन की वर्ष 2019 की अध्यक्षता फिलिस्तीन ने यहाँ पे ग्रहण की थी, लेकिन आपको अभी लेटेस्ट फैक्ट के साथ में आगे बढ़ना होगा। भारत का सबसे बड़ा रेल कम रोड पुल बोगीबिल किस नदी पर स्थित है? तो याद रखिएगा ये जो पुल है कहाँ पर है? ब्रह्मपुत्र नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न है, बारह दिन लंबी सागरमाथा मैत्री टू संयुक्त सैन्य अभ्यास किन दो देशों का साझा युद्ध अभ्यास है? तो आपने देखिए सागरमाथा मैत्री टू संयुक्त सैन्य अभ्यास को इंटरलेट करना है चीन और नेपाल के साथ। किस भारतीय वाहन निर्माता कंपनी ने वर्ष 2040 तक स्वयं को कार्बन न्यूट्रल कंपनी बना लेने का लक्ष्य निर्धारित किया है? कंपनी का नाम है महिंद्रा एंड महिंद्रा।
किस देश ने पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर से होकर गुजरने वाले चीन के चीन पाकिस्तान आर्थिक कॉरिडोर का तीसरा रणनीतिक साझेदार होने का प्रस्ताव रखा है? तो इस देश का नाम है सऊदी अरब। जीवन जीने में सरलता का सूचकांक यानी ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स जो कि केंद्रीय शहरी आवास मामलों के मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है, के अनुसार किस भारतीय राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो इस राज्य का नाम है आंध्र प्रदेश। किस बरस भारतीय राजनयिक जो जापान का दूसरा सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार the Order of Rising Sun Gold and Silver Star प्रदान किया गया है? तो ये पुरस्कार दिया गया है श्याम सरन को। किस देश ने न्याय पर पहुंच को सुगम बनाने के लिए हिंदी को अपनी अदालतों में तीसरी भाषा के रूप में प्रयोग करना शुरू किया है? इस देश का नाम है अबू धाबी। शैक्षणिक और सामाजिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए राष्ट्रीय आयोग के प्रथम चेयरमैन किसे चुना गया है? तो उनका नाम है भगवान लाल साहनी। भारत के सौर ऊर्जा निर्माण क्षेत्र से संबंधित निम्न वक्तव्यों में से कौन से सही है? तो यहाँ पे जो सही वक्तव्य है उसमें सम्मिलित है, भारत ने 2022 के लिए निर्धारित 20 गीगावाट ऊर्जा उत्पादित करने का लक्ष्य समय से चार वर्ष पहले ही प्राप्त कर लिया है। भारत में सौर ऊर्जा पैनल का निर्माण नहीं होता है, याद रखिएगा। भारत विश्व में सर्वाधिक सौर ऊर्जा उत्पादित करने वाला देश है, ऐसा भी नहीं है। संघ का यह कर्तव्य होगा कि वह ब्रह्म बाह्य आक्रमण तथा आंतरिक गड़बड़ी से प्रत्येक राज्य की रक्षा करे, ऐसा प्रावधान भारत के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो यहाँ पे आपको बताना है ये अनुच्छेद कौन सा है। तो ये अनुच्छेद है तीन बैंक्रप्सी इंसॉल्वेंसी कोड यानी दिवालिया एवं शोधन क्षमता कोड, जो कि वर्ष 2016 में संसद के द्वारा कानून के रूप में बनाया गया, निम्नलिखित में से किस समिति की सिफारिशों पर तैयार हुआ था? समिति का नाम था टी के विश्वनाथ समिति। निम्नलिखित में से किन समाचार पत्रों के साथ महात्मा गांधी एक संपादक के रूप में जुड़े थे? महात्मा गांधी जी एक संपादक के रूप में जुड़े थे हरिजन पत्रिका के साथ में, इंडियन ओपिनियन के साथ में और यंग इंडिया के साथ में। महात्मा गांधी जी का गुजरात दर्पण और टाइम्स ऑफ इंडिया के साथ में किसी भी तरह का कोई भी संबंध नहीं रहा है। वर्ष 2017 में बने राष्ट्रीय आयोग सामाजिक एवं शैक्षिक पिछड़ा वर्ग के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो इसमें सही है, आप याद रखिएगा, जो राष्ट्रीय आयोग सामाजिक एवं शैक्षिक पिछड़ा वर्ग है, एक संवैधानिक दर्जा इसे दिया गया है। इस आयोग के साथ में भारतीय संविधान के संशोधन करके तीन सौ अठतीस बी उपबंध भी जोड़ा गया है।
निम्नलिखित में से कौन सी संसदीय समिति कुचल खर्च की नियमितता और मितव्ययता का ध्यान रखने से संबंधित है? तो इसका सही उत्तर होगा लोक सेवा समिति। याद रखिएगा जो मनी से संबंधित जो खर्चा होता है उसकी जो आ, सारा काम है, जो उसकी एक, एक ये मान सकती है आप एक चौकीदार की तरह को काम करती है, तो समिति का नाम है लोक लेखा समिति। किस आयोग ने आईएएस व आईपीएस सहित सभी अखिल भारतीय सेवाओं को समाप्त करने की सिफारिश की थी? तो इस आयोग का नाम था राजमन्नार आयोग। न्यू डेवलपमेंट बैंक के संबंध में निम्नलिखित कथनों को ध्यान से पढ़िए, तो आपको यहाँ पे सही कथन को पहचानना होगा। इसका मुख्यालय चीन के शंघाई में स्थित है, बिल्कुल सही उत्तर है। वर्तमान में इसके जो प्रमुख है वो भारत के एम बी कामत है, तो बिल्कुल सही है। भारत के महान्यायवादी के संदर्भ में निम्नलिखित वक्तव्यों को देखें। देखिए इसके बारे में जो सही है वो एकमात्र ऑप्शन है यहाँ पे। महान्यायवादी के पद पर नियुक्ति किसी निजी कानून, कानूनी वकालत भी कर सकता है। तो देखिए ये आपको यहाँ पे इनमें से सही देखना था। निम्नलिखित में से किस देश को हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय का सदस्य बनाया गया है? इस देश का नाम है मलेशिया। किस भारतीय नगर को स्वच्छ भारत अभियान के तहत किए गए स्वच्छ सर्वेक्षण में लगातार तीसरी बार देश का सबसे साफ सुथरा नगर घोषित किया गया है? तो इस शहर का नाम है इंदौर। राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य पुनर्वास संस्थान को किस राज्य में स्थापित किया जाना तय हुआ है? तो इसका सही उत्तर होगा मध्य प्रदेश। किस राज्य ने अति संवेदनशील प्रजाति सिंधु नदी डॉल्फिन, जो कि एक विरल स्तनपायी है, को अपना राजकीय जल घोषित किया है, जल जीव घोषित किया है? तो इसे पंजाब के द्वारा अपना जल जीव घोषित किया गया है। किस भारतीय पुलिस सेवा अधिकारी को हाल ही में केंद्रीय जांच ब्यूरो का निदेशक पद निदेशक नियुक्त किया गया है? तो परीक्षा के दौरान देखिए इसका सही उत्तर था Rishi Kumar Shukla. Asia Africa corridor के विषय में निम्नलिखित वक्तव्यों को देखें। तो यहाँ पे देखिए दोनों जो वक्तव्य है बिल्कुल सही है। यह भारत एवं जापान के द्वारा संयुक्त रूप से प्रस्तावित है। यह चीन के द्वारा प्रस्तावित one belt one road project के जवाब के रूप में देखा जा सकता है। वर्ष 2019 लोकसभा चुनावों के लिए भारत के चुनाव आयोग ने मतदाताओं के पहचान पत्र में नाम पंजीकरण, परिवर्तन और सुधार के लिए कौन सा कार्यक्रम शुरू किया है? तो इस कार्यक्रम का नाम है मतदाता जांच एवं सूचना कार्यक्रम। हाल ही में चर्चा में रहे महादाई नदी जल विवाद, जल वितरण विवाद का किन राज्यों से संबंध है? तो जो महादाई नदी जल वितरण विवाद है ये महाराष्ट्र, कर्नाटक और गोवा के संबंध में है।
सुवर्ण रेखा बंदरगाह, जो कि एक महत्वाकांक्षी निर्माणाधीन प्रोजेक्ट है, किस राज्य में निर्मित हो रहा है? इसका सही उत्तर है ओडिशा। किस भारतीय कनाडियन फ़िल्म निर्माता को अकादमी ऑफ़ कैनेडियन सिनेमा और टेलीविज़न की तरफ़ से लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार दिया गया है? सही उत्तर है दीपा मेहता। पूर्व उपराष्ट्रपति हमीद अंसारी के द्वारा हाल ही में विमोचन की गई पुस्तक undoubted save the idea of India के लेखक कौन है? तो इस किताब के लेखन का कार्य किया गया है पी चिदम्बरम साहब के द्वारा। राष्ट्रीय ग्रीन ट्रिब्यूनल ने किस राज्य की सरकार पर अपनी नदियों और नहरों को साफ़ नहीं रखने के कारण 100 करोड़ का जुर्माना लगाया है? तो इस राज्य का नाम है तमिलनाडु। हाल ही में संपन्न हुआ चालवा अंतर्राष्ट्रीय वार्षिक मरुस्थल उत्सव कहाँ मनाया गया? तो इसका सही उत्तर होगा जैसलमेर। किस एशियाई शहर ने 2019 के विशेष ओलंपिक खेलों की मेजबानी की थी? तो इस शहर का नाम है अबू धाबी। किसे भारत का पहला लोकपाल नियुक्त करने के लिए अनुशंसित किया गया है? पिनाकी चंद्र घोष इसका सही उत्तर है। दिवाला एवं शोधन अक्षमता बोर्ड का मुख्यालय कहां पर स्थित है? सही उत्तर होगा दिल्ली। यंग साइंटिस्ट प्रोग्राम का नाम बताएं जो स्कूली बच्चों के लिए इसरो द्वारा संचालित किया गया है, तो इसका नाम है यूविका। दो न्यूरो न्यूरॉनों के बीच अंतराल को कहते हैं सूत्र युग्मन। लुई पाश्चर संबंध थे जीव जनन सिद्धांत से। विश्व जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? सही उत्तर होगा 22 मई। सूर्य के प्रकाश से पराबैंगनी विकिरण अभिक्रिया निम्न में से क्या पैदा करती है? तो ये ओजोन से संबंधित है। खाने के कनस्तर में टीन की परत होती है न कि जिंक की, तो इसके पीछे का कारण क्या है? तो इसके पीछे का कारण होता है जिंक टीन से अधिक क्रियाशील होता है। एक बिलियन लाल लिटमस को नीला कर देता है, इसका पीएच होगा टेन। निम्नलिखित में कौन गवर्नर जनरल था परंतु केवल वायसराय नहीं? सही उत्तर है लॉर्ड एलनबरो। आइंस्टाइन को निम्न में से उनके किस सिद्धांत के लिए नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया था? तो आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार दिया गया था प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए। सूर्य को ऊर्जा निम्नलिखित में किसके द्वारा प्राप्त होती है? सही उत्तर है नाभिकीय संलयन। वनस्पतियों में जाइलम उत्तरदायी होते हैं पानी के परिवहन के लिए।
निम्न में से कौन सा क्लोरोफिल का अवयव नहीं है? तो याद रखिएगा कैल्शियम क्लोरोफिल का अवयव नहीं है। इसके अतिरिक्त यदि हम बात करें कार्बन, मैग्नीशियम, हाइड्रोजन क्या है? क्लोरोफिल के अवयव है। निम्न में से किसे कोशिकाओं का पावर प्लांट भी कहते हैं? तो mitochondria is the right answer. Mitochondria को कोशिकाओं का पावर प्लांट भी कहा जाता है। निम्नलिखित किस अधिनियम ने भारतीयों को अपने ही देश के प्रशासन में पहली बार अवसर दिया था? तो इसका सही उत्तर है भारतीय परिषद अधिनियम 1861। निम्नलिखित में किसका वेग अधिकतम होता है? तो प्रकाश का जो वेग है वो सबसे अधिकतम होता है यदि तुलना की जाए कॉस्मिक किरण की, इलेक्ट्रॉन की या फिर पराध्वनि तरंग की। अकालियों ने स्वर्ण मंदिर अमृतसर की चाबियां तथा वहां पर अपना मैनेजर कब नियुक्त किया था? वर्ष 1921 का सही उत्तर है। निम्नलिखित में एनी बेसेंट का समाचार पत्र कौन सा था? कॉमन बिल के साथ में एनी बेसेंट जुड़ी हुई थी। गांधी जी की एक मुखिया लेफ्टिनेंट अनसुआ बेन किसकी बहन थी? सही उत्तर है अंबालाल साराभाई। मेरठ षड्यंत्र किसके निम्नलिखित किस आपको बताना है जो मेरठ षड्यंत्र केस था ये निम्नलिखित में किस राष्ट्रीय नेता ने बंदियों का पक्ष लेना था? तो इसमें थे एम सी चागला, याद रखिएगा। वर्ष उन्नीस सौ ईस्वी में निम्नलिखित में लॉर्ड वेवेल द्वारा आयोजित शिमला सम्मेलन में अछूतों का प्रतिनिधित्व किसने किया था? सही उत्तर है शिवाराज। वर्ष 1914 में किसकी अध्यक्षता में भारतीय विज्ञान कांग्रेस एसोसिएशन का पहला अधिवेशन कोलकाता में हुआ था? आशुतोष मुखर्जी। वर्ष 1919 में अखिल भारतीय कांग्रेस के अमृतसर अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? The right answer is here Motilal Nehru. वर्ष 1916 ईस्वी में निम्नलिखित में से किसमें महिलाओं के लिए पहला मेडिकल कॉलेज खोला गया था? तो ये कॉलेज खोला गया था दिल्ली में। निम्नलिखित में से किसने बाइबल पर एक टिप्पणी लिखी थी? तो बाइबल पर टिप्पणी लिखी थी सैयद अहमद खान ने। भारत के विभाजन के उपरांत अहमदियों ने पाकिस्तान में कौन से स्थान पर अपना केंद्र स्थापित किया? इसका सही उत्तर है रब्वाह। आर्य समाज ने जालंधर में कन्या महाविद्यालय कब स्थापित किया? The right answer is here 14 जून अठारह सौ छियानवे। निम्नलिखित में से फारियाजी आंदोलन के बारे में क्या सही नहीं है? तो यहाँ पे देखिए इसके बारे में जो सही नहीं है वह इसके नेताओं ने केवल फारसी और उर्दू में ही प्रचार किया था। जो इसके बारे में सही है वो भी आपको बता दें, फारियाजी आंदोलन के जो संस्थापक थे वो शरीयत उल्लाह थे। इस्लाम की अनिवार्य कर्तव्य के पालन का समर्थन किया गया है। इसमें विभिन्न इस्लाम के संतों की समाधियों की पूजा की निंदा की गई है। निम्नलिखित किस अधिनियम में मिशनरियों के ऊपर ईसाई धर्म के प्रचार के ऊपर लगा प्रतिबंध समाप्त किया गया और शिक्षा के लिए एक लाख रुपए वार्षिक देने की व्यवस्था की गई? तो इस चार्टर एक्ट को जाना जाता है अठारह सौ चार्टर चार्टर एक्ट 1813, ये आपने याद रखना है। पहली बार इस चार्टर एक्ट 1813 में शिक्षा के ऊपर ब्रिटिश हुकूमत के द्वारा एक लाख रुपए खर्च करने की शुरुआत की थी। पंजाब में पहला महिला स्कूल कब और कहां पर खोला गया? तो रावलपिंडी में से खोला गया था 1856 में। निम्नलिखित में से लघु चित्रकला की कला में कौन महान ब्रिटिश कलाकार था? इसका सही उत्तर होगा जॉन स्मार्ट, याद रखिएगा। निम्नलिखित में जमात ए इस्लामी के बारे में क्या सही है? इसमें चार पत्रिकाएं प्रकाशित की थी, ये जमात ए इस्लामी के बारे में बिल्कुल सही फैक्ट है। निम्नलिखित में से हिंदू महासभा का नेता कौन नहीं था? तो लाला हरदयाल जी का संबंध हिंदू सभा के साथ में नहीं था। साथ में आप याद रखिएगा लाला लाजपत राय, बी एस मुंजे और स्वामी श्रद्धानंद श्रद्धानंद का जो संबंध था वो हिंदू महासभा के साथ में रहा है। नामधारी मुखिया बाबा राम सिंह किसका शिष्य था? The right answer is here Balak Singh. निम्नलिखित में से कौन सा सूचकांक भारत में मुद्रास्फीति की दर को मापने के लिए भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा प्रयोग में लाया गया है? उपभोक्ता मूल्य सूचकांक इसका सही उत्तर है। विभाज्य राशि में राज्यों का हिस्सा निर्धारित करने के लिए चौदहवें वित्त आयोग द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा कारक नहीं लिया गया? इसका सही उत्तर होगा जनसांख्यिकीय परिवर्तन। इंडिया राज्य वन रिपोर्ट 2017 के अनुसार भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र में वन क्षेत्र की प्रतिशतता कितनी है? इक्कीस दशमलव चौवन प्रतिशत। भारत में लघु वित्त बैंक को स्थापित करने का क्या प्रयोजन है? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन एक और दो में। तो आपको बता दें यहाँ पे ऑप्शन एक और दो में क्या है, ऑप्शन नंबर एक और दो में बताया गया है कि लघु व्यवसाय इकाइयों को ऋण की पूर्ति करना, लघु और सीमांत कृषकों को ऋण की पूर्ति करना। किस पंचवर्षीय योजना को उसके पूर्व निर्धारित समय से पहले ही समाप्त कर दिया गया था? तो इस पंचवर्षीय योजना का नाम था पांचवी पंचवर्षीय योजना और इसका जो आ, आ, वर्ष रहे हैं वो रहे उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ अठहत्तर में। तो उन्नीस सौ अठहत्तर में मोरारजी मोरारजी देसाई की जो सरकार बनी थी ये पहली गैर कांग्रेसी सरकार थी, तो इसने इस पांचवी पंचवर्षीय योजना को निरस्त कर दिया था।
राज्य सरकारों का सकल राजकोषीय घाटा वित्त पोषित किया गया किया जाता है बाजार ऋण द्वारा और इसके साथ में करेंसी के मुद्रण द्वारा। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। राष्ट्रव्यापी मुद्रा स्वास्थ्य कार्ड स्कीम का उद्देश्य है सिंचित कृषि योग्य क्षेत्र का विस्तार करना, मृदा गुणवत्ता के आधार पर किसानों को दिए जाने वाले ऋण की मात्रा के आकलन में बैंकों को समर्थ बनाना, कृषि भूमि में उर्वरकों के प्रति उपयोग को रोकना। तो इसका सही उत्तर है कृषि भूमि में उर्वरकों के प्रति उपयोग को रोकना। वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी के क्रियान्वयन किए जाने का सर्वाधिक संभावित लाभ क्या है? तो इसका सबसे जो सर्वाधिक संभावित लाभ है यह भारत में बहु प्राधिकरण द्वारा वसूल किए जा रहे बहुल करों का स्थान लेना और इस प्रकार एकल बाजार स्थापित करना। याद रखिएगा जीएसटी दो वर्ष 2017 में इंडिया में इंप्लीमेंट किया गया था। अगला प्रश्न है, भारत की किस पंचवर्षीय योजना में समृद्ध दर के संबंध में सेवा क्षेत्र तथा औद्योगिक क्षेत्र के बीच सबसे बड़ा अंतराल दर्ज किया गया है? नौवीं पंचवर्षीय योजना। और याद रखिएगा जो नौवीं पंचवर्षीय योजना थी इसका जो ईयर्स रहे हैं 1997 से 2002 तक रहे हैं। पांचवा दक्षिण एशिया क्षेत्र लोक प्राप्ति सम्मेलन आयोजित किया गया नई दिल्ली में। भारत के दक्कन ट्रैप की सेल्स किस प्रकार के ज्वालामुखी उदार का परिणाम है? सही उत्तर होगा प्रवाह। निम्नलिखित में से कौन सा अलकनंदा और भागीरथी का संगम स्थल है? The right answer is Devprayag. निम्नलिखित में से किस नदी में मजौली नदिया द्वीप स्थित है? इसका सही उत्तर होगा ब्रह्मपुत्र। निम्नलिखित में से किस निम्नलिखित में से सतलुज नदी कहाँ से निकलती है? तो राक्षसताल इसका बिल्कुल सही उत्तर है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी यमुना की सहायक नदी नहीं है? तो सिरसा यमुना की सहायक नदी नहीं है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किस एक राज्य में जनसंख्या का घनत्व सर्वाधिक है? सही उत्तर है Bihar. National remote sensing centre कहाँ पर स्थित है? सही उत्तर होगा हैदराबाद। निम्नलिखित में से कौन सा खनिज भूरा हीरा के नाम से जाना जाता है? लिग्राइट इसका सही उत्तर है। निम्नलिखित में से भारत के किस राज्य में जनसंख्या का उच्चतम अनुपात गरीबी रेखा से नीचे रहता है? बिहार। भारत की अनुसूचित भाषाओं में से लघुत्तम भाषा वर्ग कौन सा है? कश्मीरी।
भोपाल गैस आपदा किस प्रकार की आपदा मानी जाती है? तो भोपाल गैस आपदा को मानव निर्मित आपदा माना जाता है। तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में एक निजी औद्योगिक कारखाने से एक जहरीली गैस निकल गई थी, जिसके कारण अनेकों व्यक्तियों की मृत्यु हो गई थी। आधुनिक भूकंप विज्ञान के जनक के रूप में जाना जाता है गैलीलियो गैलीली को। ऑप्शन में कोई भी सही उत्तर इसका नहीं है, लेकिन आपने याद रखना है गैलीलियो गैलीली को जाना जाता है भूकंप विज्ञान के जनक के रूप में। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है? तो भारत के प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं। भोपाल गैस आपदा कब हुई थी? उन्नीस सौ चौरासी इसका सही उत्तर है। उत्तरी अमेरिका में जंगली आग के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन में इसका कोई भी सही उत्तर नहीं है। जो भारत में सबसे अधिक भूस्खलन प्रवण क्षेत्र है वो कहाँ पे आते हैं? हिमालय और उत्तर पूर्वी पहाड़ी क्षेत्र में। राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अध्यक्ष होते हैं मुख्यमंत्री, राष्ट्रीय स्तर पे प्रधानमंत्री होते हैं। उत्तरी अटलांटिक महासागर में होने वाले चक्रवातों को कहा जाता है तूफान। विश्व के सबसे बड़े सक्रिय ज्वालामुखी का नाम क्या है? हवाई में मोना लाओ, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही उत्तर है। भूकंप की तीव्रता किसके द्वारा मापी जाती है? तो मरकली इस पैमाने का नाम है। निम्नलिखित में से किस देश में दुनिया की सबसे बड़ी परिवहन प्रणाली है? यूएसए इसका सही उत्तर है। यदि आर्कटिक की बर्फ को घने जंगल से बदल दिया जाए तो निम्नलिखित में से किसकी संभावना होगी? तो यहाँ पे वैश्विक तापमान में वृद्धि होगी। निम्नलिखित में से किसे वर्ष 2019 का चैंपियन ऑफ द अर्थ पुरस्कार दिया गया था? कोस्टा रिका इसका सही उत्तर है। निम्नलिखित में से कौन जंगलों के संरक्षण और प्रबंधन में स्थानीय लोगों को शामिल करने की प्रक्रिया है? संयुक्त वन प्रबंधन इसका सही उत्तर है। इनमें से कौन वैश्विक जल संसाधनों और इसके लिए मानव की मांग के बीच संबंध का वर्णन करता है? जल संकट। द्वीप में जैव विविधता निम्नलिखित में से कौन सी होती है? तो इसमें उच्च इसका सही उत्तर होगा। निम्नलिखित जीवों में से कौन से जीव द्वारा रोग होने की आशंका न्यूनतम है? एल्गी। इनमें से कौन आठ देशों का एक अंतर सरकारी संगठन है? तो दक्षिण एशिया सहकारी पर्यावरण कार्यक्रम इसका सही उत्तर है। यूएनडीपी रिपोर्ट 2017 के अनुसार लिंग असमानता सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत को यहाँ पे एक सौ सत्तावन स्थान दर्शाया गया है। भारतीय पर्यावरणविद व विज्ञान और पर्यावरण केंद्र के संस्थापक इनमें से कौन है? अनिल कुमार अग्रवाल इसका बिल्कुल सही उत्तर है।
निम्नलिखित में से कांग्रेस के किस अधिवेशन तक गांधी जी की आत्महत्या लिखी गई थी? तो यहाँ पे ऑप्शन में इसका कोई भी सही उत्तर नहीं है। गांधी जी को जॉन रस्किन की पुस्तक पुस्तक और अनटू द लास्ट किसने भेंट की थी? तो ये किताब दी गई थी हेनरी पोलॉक के द्वारा। भारत के संविधान की अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक की धाराओं में राज्य नीति के निर्देशात्मक सिद्धांत है। उन धाराओं की पहचान करें जिनमें गांधी जी के सिद्धांत है। तो 40, 47 और 48 जो भारतीय संविधान के राज्य नीति के निर्देशित सिद्धांत सम्मिलित किए गए हैं, उसकी जो धाराएं हैं ये महात्मा गांधी के विचारों पर आधारित है। गांधी जी ने अंततः सभी ने अवज्ञा आंदोलन कब स्थगित किया था? 1934 का सही उत्तर है। मीरा बहन के नाम से लोकप्रिय गांधी जी की एक विश्वस्त शिष्या को कांग्रेस कार्यकारिणी समिति भारत छोड़ो आंदोलन के प्रस्ताव के बारे में वायसराय को अवगत कराने के लिए दिल्ली भेजा था। उसका वास्तविक नाम क्या था? मिस स्लेड। निम्नलिखित में से गांधी शांति पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? इनका नाम है जूलियस नयेरेरे। निम्नलिखित में से गांधी के बारे में कौन से तथ्य सही है ये आपको पहचानने हैं। तो इसमें से देखिए एकमात्र तथ्य है वो ऑप्शन ए में है। वह उस नियम को मानता था कि वह सरकार सर्वोत्तम है जो कम से कम शासित हो, मतलब कम से कम शासन करें। मत्स्य विभाग हिमाचल प्रदेश सरकार ने नील क्रांति के तहत वर्ष 2022 तक कितने हेक्टेयर में नए तालाबों पर ट्राउट इकाइयों के निर्माण की परिकल्पना की है? 10,000 हेक्टेयर नए तालाबों एवं वन थाउजेंड ट्राउट इकाइयों की स्थापना की है। हिमाचल प्रदेश की किस जगह को वृष्टि छाया प्रभाव के कारण प्रदेश का सर्वाधिक सूखा क्षेत्र माना जाता है? स्पीति इसका सही उत्तर है। प्रायनो, झंझरा, दम चलसिस और दोगरी हिमाचल प्रदेश के जनजातियों में प्रचलित कौन सी प्रथा से संबंधित है? तो याद रखिए ये विवाह से संबंधित प्रथाएं हैं। निम्न में से किस मेले की कल्पना शिमला हिल स्टेटस के तत्कालीन पुलिस अधीक्षक डब्ल्यू गोल्डस्टीन ने की थी? नलवाड़ी इसका बिल्कुल सही उत्तर है। 28 जनवरी 1846 में सर हैरी स्मिथ के ब्रिटिश सेना और रणजोध सिंह मजीठिया की सिख सेना के मध्य कौन सी लड़ाई लड़ी गई थी? तो इस लड़ाई को नाम दिया गया अलीवाल की लड़ाई। सन 1876 में चंबा में किसने भू राजस्व बंदोबस्त आरंभ किया जिससे राज्य को बहुत अधिक वित्तीय लाभ हुआ था?
इसका सही उत्तर है कर्नल रीड। हिमाचल प्रदेश में निम्न में से किस नगर में रावण, मेघनाथ और कुंभकर्ण के पुतलों को जलाकर दशहरा उत्सव या दशहरा जो त्योहार है उसे नहीं मनाया जाता है? तो बैजनाथ में ऐसी प्रथा है, ऐसी मान्यता है कि रावण, मेघनाथ और कुंभकर्ण के पुतले यहाँ पर नहीं जलाए जाते हैं। किन्नौर जिले की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? रियो परेगल या रियो परेगल के नाम से भी आप इसे जानते हैं। निम्न में से कौन सा उत्पाद सन 1999 के वस्तु अधिनियम के तहत भौगोलिक संकेतक हेतु पंजीकृत नहीं है? सिरमौरी लोई इसका बिल्कुल सही उत्तर है। निम्न में से कौन सी महिला कुल्लू की थी जो तारिणी महिला नौसैनिक सदस्यों के दल में थी जिसने इस भूमंडल की परिक्रमा की है? लेफ्टिनेंट कमांडर प्रतिभा जम्वाल इसका सही उत्तर है। The Himalayan district of Kullu Lahaul and Spiti पुस्तक के लेखक कौन है? ए एफ पी हारकोट इसका सही उत्तर है। निम्नलिखित यहाँ पे दो सूचियां दी गई है, आपको इन सूचियों को मैच करना है। इन सूचियों के आधार पे हम आपको बता दें जो इसका सही उत्तर बनेगा। भारतीय लोकतंत्र का जो प्रथम मतदाता के रूप में जाना जाता था स्वर्गीय श्याम शरण नेगी जी को। हिमाचल प्रदेश के प्रथम राज्यपाल बने थे हिम्मत सिंह। हिमाचल प्रदेश विधानसभा के स्पीकर बने थे प्रथम जयवंत राम और हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्य सचिव थे के एल मेहता। शिमला स्थित मॉडर्न गार्डन कैसल भवन का शिल्पकार वास्तुकार कौन था? तो इसका सही उत्तर है एस एस जेकब। सतत विकास लक्ष्यों को सन 2030 तक राज्य तक प्राप्त करने के लिए वन विभाग हिमाचल प्रदेश ने वन आवरण को राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र के कितने प्रतिशत करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है? तो 30% आपने याद रखना है 2030 तक। हिमाचल प्रदेश में राज्य के सकल घरेलू उत्पाद में पर्यटन क्षेत्र का योगदान लगभग कितना है? 6.6% इसका सही उत्तर है। 4890 मीटर की ऊंचाई पर कौन सा दर्रा स्थित है जहां पर जास्कर, लद्दाख, स्पीति और लाहौल से आने वाली सड़कें मिलती है? बारालाचा दर्रा इसका सही उत्तर है। चिन्मय तपोवन हिमाचल प्रदेश के किस जगह पर स्थित है? धर्मशाला इसका सही उत्तर है। सोलहवीं शताब्दी में किस राजा ने मंडी शहर की स्थापना की एवं भूतनाथ मंदिर का निर्माण किया था? राजा अजबर सेन सही उत्तर है। निम्न में से कौन सी चित्रकला को भौगोलिक संकेतक का दर्जा प्राप्त है जिस कारण उसे विश्व बाजार में एक अद्भुत पहचान मिली है? कांगड़ा चित्रकला इसका सही उत्तर है। कांगड़ा के राजा संसार चंद के शासनकाल में निम्न में से किस चित्रकार को पहाड़ी सूक्ष्म चित्रकला का महान नायक माना जाता है? Manku is the right answer. निम्न में से हिमाचल प्रदेश का सबसे पुराना स्वतंत्र राज्य कौन सा था जिसका वर्णन महाभारत, पुराण और पाणिनि के कार्यों में मिलता है?
इसका सही उत्तर होगा त्रिगर्त। देखिए त्रिगर्त के बारे में आप याद रखिएगा, त्रिगर्त क्षेत्र रावी, ब्यास और सतलुज नदियों के उद्गम की घाटियों में स्थित है। सात धाराओं में से, सात धारों में से एक धार जिसे अब धार नैना देवी कहा जाता है, पर देवी नैना देवी के मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? Raja Birchand is the right answer. नए भारत के विजन 2022 के तहत हिमाचल प्रदेश के किस जिले को भारतवर्ष के 115 जिलों के साथ पिछड़े जिलों की श्रेणी में रखा गया है? चंबा। रेशम उत्पादन कार्यक्रम के अंतर्गत प्रदेश के किस स्थान पर विदेशी प्रजाति का एक मूल रेशम बीज के अंदर कार्य कर रहा है, जो कि व्यावसायिक रेशम बीज का उत्पादन कर रहा है? नगरोटा इसका सही उत्तर है। किन्नौर की कौन सी घाटी विभिन्न धर्मों के साथ उत्तराखंड से जुड़ी हुई है? बसपा घाटी इसका सही उत्तर है। सन 1820 ईस्वी लद्दाख जाते हुए सर्वप्रथम कौन सा यूरोपीय कुल्लू आया था? मूरक्राफ्ट। रामपुर बुशहर के राजा जिन्हें तिब्बत से मुक्त व्यापार का अधिकार मिला एवं हंगरंग घाटी तिब्बत से जागीर के रूप में प्राप्त किया, राजा केहरी सिंह। निम्न में से किस जानवर के संरक्षण के लिए पिन घाटी को राष्ट्रीय वन्य जीव संरक्षण पार्क घोषित किया गया है? बर्फानी तेंदुआ। वायसराय लॉज बनाने का विचार लॉर्ड रिटन का था, पर इसमें बॉस करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? तो उनका नाम था लॉर्ड डफरिन। डाक एवं तार मंत्रालय में निम्न में से किसका डाक टिकट जारी नहीं किया गया है? तो देखिए यहाँ पे देखिए कियांग है, सेंट बिट्स कॉलेज शिमला है, मेजर सोमनाथ शर्मा है, दारिज शिमला, सबके टिकट जारी कर दिए गए हैं। पंद्रह हजार दो सौ छप्पन फुट की ऊंचाई पर स्थित हिमाचल प्रदेश के किस गांव में देश का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र स्थापित किया गया है? टाशीगंग इसका सही उत्तर है। नीचे दो सूचियां दी गई है, इसमें से आपको सही सूची का चयन करना है। तो हम यहाँ पे आपको बता दें, सीएसता रिलेटेड थी अमृता शेरगिल से। भारतवर्ष के प्रथम स्वास्थ्य मंत्री बनी थी राजकुमारी अमृत कौर। हिमावत के नाम से निकोलस रोरिक को जाना जाता है। सत्ती के लिए नोरहा रिचर्ड्स। अगली सूची में भी सेम इसी तरह से देखिए यहाँ पे कुछ जल विद्युत परियोजना है, उनको आपको रिवर के साथ में इंटरलेट करना है। इसका सही उत्तर हम आपको बता दें, रोंगटोंग जल विद्युत परियोजना सतलुज नदी के से संबंधित है, बनेर जल विद्युत परियोजना ब्यास नदी से संबंधित है और इसके अलावा गिरी जल विद्युत परियोजना यमुना नदी से संबंधित है, चमेरा जल विद्युत परियोजना रावी नदी से संबंधित है।
हिमाचल प्रदेश में वर्ष 2018-19 के दौरान कितने गांवों की पहचान की गई जिन्हें आदर्श पर्यावरण गांव के रूप में पर्यावरणीय सतत सामुदायिक विकास कार्यक्रम के अंतर्गत विकसित किया जाना है? इनकी संख्या है ग्यारह। हिमाचल प्रदेश में वर्ष 2018-19 के दौरान सड़कों और पुलों के लिए कितना योजना परिव्यय का प्रावधान किया गया था? चार सौ नौ सौ पचपन दशमलव चौदह करोड़। पंद्रह अप्रैल 1948 में निम्नलिखित में से कौन सी रियासतों का उनकी सीमाओं में बिना किसी बदलाव किए हिमाचल प्रदेश में विलय किया गया था? तो इसका सही उत्तर होगा सिरमौर और चंबा। 11 दिसंबर 2018 को निम्न में से किस रेल मार्ग पर शीशे के छत वाला पारदर्शी विस्ताडोम कोच जोड़ा गया है? कालका शिमला इसका बिल्कुल सही उत्तर है। सातवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में जब कश्मीरी कला का प्रवेश भरमौर हिमाचल प्रदेश में हुआ तब भरमौर के शासक कौन थे? मेरू वर्मन। हिमाचल प्रदेश के सबसे पुराने पहले निवासी कौन थे? दास, निषाद और दस्यु। ग्रामीण और जनजातीय बालिकाओं को विद्यालय जाने और पढ़ने के लिए प्रेरित करने हेतु द नेल्सन मंडेला सद्भावना पुरस्कार एवं उत्कृष्टता प्रशस्ति 2017 से सम्मानित महिला कौन थी? हेमलता उपाध्याय। निम्न में से कौन सी प्रजाति कुक्कुट की नहीं है जिसे प्रदेश में कुक्कुट पालन में गुणवत्ता बढ़ाने के लिए आरंभ किया गया है? रोम्बुलुट। एक निजी उद्यमी वेदराम ठाकुर को भुटिकों के से जुड़ने के लिए प्रेरित करने वाला व्यक्ति कौन था? तो इसका सही उत्तर है गुरचरण सिंह। बेता समुदाय किस जिले के पेशेवर नर्तक है? तो इसका सही उत्तर होगा लाहौल स्पीति। गेटी थिएटर में प्रस्तुत किया गया सर्वप्रथम नाटक कौन सा था? टाइम बिल टेल इसका सही उत्तर है। किस निम्न में से किस नदी का हिमाचल प्रदेश में से होकर बहने का वर्णन ऋग्वेद में वर्णित है? यमुना नदी इसका सही उत्तर है। भारत सरकार जनजातियों मामले मंत्रालय द्वारा स्वीकृत प्रदेश का प्रथम एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालय किस जगह पर स्थित है? निचार। निम्न में से हिमाचल प्रदेश का कौन सा पुलिस स्टेशन अपराध और अपराधी ट्रैकिंग तंत्र से जुड़ा सर्वप्रथम पुलिस थाना है? तो इसका सही उत्तर होगा संजौली पुलिस स्टेशन, जो कि शिमला जिला के अंतर्गत आता है। राज सिंहासन को ब्रह्मपुरा से नई राजधानी चंबा में किस राजा ने स्थानांतरित किया था? इसका सही उत्तर है साहिल बर्मन।
तेलिंगी सिलेक्शन और रिब्बा सिलेक्शन निम्न में से किस मेवे की स्थानीय किस्में है? बादाम इसका सही उत्तर है। किन्नौर स्पीति हिमाचल प्रदेश का सर्वाधिक भूभाग वाला जिला है, जो प्रदेश के कुल भूभाग का निम्न प्रतिशत है, तो उसका सही उत्तर होगा चौबीस दशमलव पचासी प्रतिशत। निम्न में से कौन माउंट माउंटेन एवरेस्ट पर नहीं चढ़े थे? तो इनका नाम है अजय शर्मा। याद रखिएगा, प्रेम सिंह हो गया, राधा देवी, सुनील शर्मा अज माउंटेन एवरेस्ट पर चढ़ चुके हैं। हिमाचल प्रदेश की किस ग्राम पंचायत का चयन देश भर की 20 ग्राम पंचायतों में राष्ट्रीय ग्राम पंचायत पुरस्कार 2017 के लिए हुआ है? कुठेड़ इसका सही उत्तर है। निम्न में से किस पुराण में किन्नौरों को महानंद पर्वत के निवासी बताया गया है? वायु पुराण इसका सही उत्तर है। सन 1804 में बिलासपुर, मंडी, चंबा और कांगड़ा क्षेत्रों के छोटे शासकों ने सामूहिक रूप से किसे कांगड़ा को जीतने के लिए आमंत्रित किया था? अमर सिंह थापा इसका सही उत्तर है। निम्न में से कौन सी घाटी लाहौल स्पीति जिले का धान्यागार एवं फलोद्यान कहलाता है? पट्टन घाटी इसका सही उत्तर है। प्रसिद्ध भाषा प्रसिद्ध भाषा विज्ञानी ग्रियर्सन के अनुसार हिमालय क्षेत्र में सबसे पहले जाने वाले भारतीय निम्नलिखित में से कौन थे? तो खस इसका बिल्कुल सही उत्तर है। बहुस्तरीय विपणन कंपनी इजी वे विद द्वारा हिमाचल प्रदेश में प्रथम एमयू बीडिंग फार्म की स्थापना किस स्थान पर की है? गंडवाल इसका सही उत्तर है। हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा हिमनद बड़ा सिगड़ी निम्न में से किस नदी को पोषित करता है? चिनाब इसका सही उत्तर है। निम्न में से कौन हिमाचल प्रदेश के प्रथम एवं केवल टैगोर सम्मान से सम्मानित व्यक्ति है? गंभीरी देवी इसका सही उत्तर है। इस पूरे के पूरे वीडियो की जो पीडीएफ है, इसकी पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए आपको टेलीग्राम पे जाना है, वहाँ पे टाइप करना है Elite Study, उस ग्रुप में आपको ये मिल जाएगी। इसके अतिरिक्त आप नियमित रूप से पढ़ने के लिए elite study code in website और elite study dot O R G website को भी विजिट कर सकते हो। Thank you very much.